आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। कमल का कमाल, मोदी की गारंटी, 70 साल का अधूरा सपना अब होगा पूरा। अमेठी आकर भी चुनाव लड़ने की सीधी घोषणा से बचे राहुल, नहीं आई प्रियंका गांधी वाड्रा। स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामगोपाल यादव को सुनाई खरी खरी, जमकर निकाली भड़ास। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। कमल का कमाल, मोदी की गारंटी, 70 साल का अधूरा सपना अब होगा पूरा। पीएम मोदी ने जम्मू कश्मीर से किया वादा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू के मौलाना आजाद स्टेडियम में विशाल रैली को संबोधित किया। पीएम मोदी को सुनने के लिए हजारों की संख्या में लोग भी पहुंचे। जम्मू कश्मीर के विकास का लाभ महिलाओं को मिलना है। पक्के घर महिलाओं के नाम, 5 लाख रुपए तक के निशुल्क इलाज से यहाँ की महिलाओं के जीवन को लाभ पहुंचाया जाएगा। 370 हटने के बाद महिलाओं को हर वो हक मिलने हैं जो पहले नहीं मिले थे। हमारी बहनों को ड्रोन पायलट बनाया जाएगा, यह मोदी की गारंटी है। लाखों रुपए के ड्रोन से खेती और बागबानी में लाभ मिलेगा। बहनों को इससे अतिरिक्त कमाई होगी। पहले भारत में एक हिस्से में काम होता था, लेकिन जम्मू और कश्मीर के इसका लाभ मिलना नहीं था या देरी से मिलता था। आज पूरे देश के साथ जम्मू और कश्मीर के लोगों को लाभ मिल रहा है। नया भारत अपनी वर्तमान पीढ़ी को आधुनिक शिक्षा देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा खर्च कर रहा है। बीते 10 सालों में देश के रिकॉर्ड संख्या में स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ का निर्माण हुआ है। एक वो दिन भी थे जब जम्मू कश्मीर से सिर्फ निराशा की खबरें आती थी। बम, बंदूक, अपहरण, अलगाव ऐसी ही बातें जम्मू कश्मीर की दुर्भाग्य में बत-, बना दी गई थी। लेकिन आज जम्मू कश्मीर विकसित के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है। हम अपने विकसित जम्मू कश्मीर का संकल्प लिया है। मुझे आप पर विश्वास है कि अब विकसित जम्मू कश्मीर बनाकर रहेंगे। सत्तर सत्तर साल से अधूरे आपके सपने आने वाले कुछ ही वर्षों में मोदी पूरे कर देगा। आज सैकड़ों युवाओं को सरकारी नियुक्ति पत्र सौंपे गए। मैं सभी युवाओं को शुभकामनाएं देता हूं। जम्मू कश्मीर दशकों तक परिवादता की राजनीति का शिकार रहा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर।
अमेठी आकर भी चुनाव लड़ने की सीधी घोषणा से बचे राहुल, नहीं आई प्रियंका गांधी वाड्रा। भाई बहनों सभी को नमस्कार। अमेठी की गांधीनगर टोल प्लाजा के पास बने मंच से मुस्कुराते हुए राहुल गांधी ने कुछ इसी अंदाज में अपनी बात भारत जोड़ो न्याय यात्रा से शुरू की। कहा, तब अमेठी के लोगों ने कभी नहीं कहा कि यात्रा यहाँ नहीं आएगी, अमेठी में हाजिर है। मणिपुर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू कर अन्य राज्यों में होते हुए यूपी आया है। राहुल ने अपने संबोधन के अंत में अमेठी वासियों से पुराना व प्यार मोहब्बत का रिश्ता होने के बाद जरूर कही ये बात, पर इस परंपरागत सीट को लोकसभा चुनाव लड़ने की सीधी घोषणा से बचे। मणिपुर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू कर अन्य राज्यों में होते हुए यूपी आया हूँ। राहुल ने अपने संबोधन के अंत में अमेठी वासियों से पुराना प्यार व स्मृति ने कहा, अगर राहुल गांधी में दम हो तो वह बिना बैसाखी के अमेठी से चुनाव लड़कर दिखाए। स्मृति ने कहा कि 2019 में राहुल गांधी ने अमेठी छोड़ दिया था, आज अमेठी ने उन्हें छोड़ दिया है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामगोपाल यादव को सुनाई खरी खरी, जमकर निकाली भड़ास। कहा, स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि महासचिव पद से इस्तीफा देने के बाद नैतिकता के आधार पर मैंने विधान परिषद की सदस्यता और सपा के इस्तीफे दे दिए हैं। सपा के इंडिया गठबंधन से अलग होने के सवाल पर स्वामी ने बड़ा इशारा किया है। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन मजबूत होगा अगर कहीं लोग गठबंधन के साथ आएंगे, यानी अपनी शोषित समाज पार्टी को इंडिया गठबंधन में शामिल करके चुनाव लड़ सकते हैं। राम गोविंद चौधरी और पल्लवी पटेल को भी साथ लाने पर सवाल किया है। स्वामी ने राम गोपाल को भी कुछ खरी खोटी सुनाई है। कहा कि प्रोफेसर जब तक सपा इसी प्रकार गर्क में जाएगी। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे Insta, high quick, Twitter, Facebook और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।